नमस्कार दोस्तों जानी केसे में आपका स्वागत हैं हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथी बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सबी फीडियो की नॉटिफिकेशन मिले आपको सबसे पह पिपली गरब मसाले की सामगरिक के रूप में पाई जाती है पिपली की कोमल लताए एक या दो मीटर जमीन पर फैलती है ये गहरे हरे रंग के चिकने पत्ते दो से तीन इंच लंबे यो एक से तीन चवड़े हदायकार के होते हैं इसके कच्चे फल पीले होते हैं तथा प इसके फलो को ही पिपली करते हैं पिपली का ओशद्य रूप में प्रयोग किया जाता है इसके द्वारा कई बीमारियों को ठीक किया जा सकता है आज मैं आपको पिपली के पांच महतो पुर्ण फाहिरे बताने जा रहा हूँ नमबर एक आखों की तकलिफे पिपली का पाउडर बना कर आखों में लगा एक भाग पिपली और दो भाग हरिक्ती को पानी के साथ पीज कर उसकी बीटिया बना कर आखों में रखने से आइफलू और आखों से पानी बहने की समस्या अन होती है नमबर दो लेक्टेशन के लिए दो ग्राम पिपली और एसपे रगस खाने से महिलाव में लेक्टेशन बढ़ता है दो भाग पिपली दो भाग सोंट और दो भाग आउला पाउडर में तीन ग्राम गुड मिला कर दूद घी के साथ पच्चों को फीट करना चाहिए पिने से लेक्टेशन बढ़ती है नमबर तील हरनिया में लापकारी पिपली जीरा कुथ और गाय का गोबर बराबर मातरा में चावल के दल ये के साथ मिलाकर पेज़ बनाई और अपलाई करें यह सिर्फ शुर्वाती दोर में ही किया जा सकता है अगर ऐसा नहीं किया गया तो फिर सर्जिरी के अलावा कोई विकलप नहीं है नमबर चार पाईल्स के लिए पिपली पाउडर एक चम्मझ सीका हुआ जीरा एक चम्मझ बटर में मिला हुआ सेंधा नमक सुभा खाली पेट लेने से पाईल्स में आरा मिलता है पिपली, सेंधानमा, कुठ और सिर्शास सेट्स को बराबर मात्रा में मिला कर पाउडर बनाईए इसको कैक्टर्स के दूद या बकरी के दूद में मिक्स करके पेज बना कर ओइटमेंट की तरह लगाईए पाइल्स और बावासीर कम होने लगेगी कैक्टर्स का दूद बहुत जबर्दस असर करता है इसलिए इसे लगाते समय सावदानी बढ़ते नमबर पाच पीडेर्स और प्रेगनेंसी के लिए पिपली, सोट, पेपर, नाक, चमपा तो बराबर मात्रा में लेकर चूरन बनाईए अगर इसे घी से मिक्स करके दूद के साथ लिया जाता है तो बांच महिलाए आसानी से कस्यू कर सकती है यूट्स से समंदी, जलन या अन्न तकलिफे इसे चूरन से खतम हो सकती है हार्मोन्स इसंबल और मेंस्ट्रूल पेन के लिए यह दवा बहुत प्रभाविक होती है इस दवा को दो से तीन महिने लगाता सुभ़ और शाम लेना चाहिए यह सब प्रभाव करता है आपकी बोडी टाइप में इसलिए डॉक्टर की सलहा जरूर ले देन देवाट